नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। और आज हम बात करेंगे उड़ीसा में जो जूनियर टीचर की पोस्ट्स आई हुई हैं उनके एग्ज़ाम सिलेबस के बारे में कि एग्ज़ाम में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कौन-कौन से सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे और कितने कितने मार्क्स के पूछे जाएंगे, वो सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें और आपका सिलेबस से रिलेटेड एक भी डाउट नहीं बचेगा, ठीक है। और चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि ये एक्सपेक्टेड सिलेबस बता रहा हूँ मैं आपको कि इनसे क्वेश्चन ये पूछे जाएंगे। जनरल इंग्लिश दस, दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पेपर वन की बात कर रहा हूँ, ये पेपर वन और पेपर टू में डिवाइड किया गया है यहाँ पे पूरा सेक्शन। पेपर वन की बात कर रहा हूँ मैं जनरल इंग्लिश की, तो दस मार्क्स, दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस मार्क्स के। और जनरल ओडिया जो उड़िया जो पूछी जाएगी वो दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस मार्क्स के। और जनरल एबिलिटी रीजनिंग पूछी जाएगी दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस मार्क्स के। कंप्यूटर लिटरेसी पूछी जाएगी दस क्वेश्चन दस मार्क्स के। चाइल्ड डेवलपमेंट पूछी जाएगी बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स के, ठीक है। तो पेपर वन जो आने की उम्मीद है वो सत्तर मार्क्स का आ सकता है और सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सत्तर मार्क्स का आएगा, सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं पेपर टू की। पेपर टू में आपका सब्जेक्ट रिलेटेड पूछा जाएगा, पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे पचास मार्क्स के और तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे तीस मार्क्स के, ठीक है। पैडागोजी से पैडागोजी तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे तीस मार्क्स के और सब्जेक्ट जो सब्जेक्ट कंटेंट्स पूछे जाएंगे वो पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के। पहला पेपर सत्तर मार्क्स का, दूसरा पेपर अस्सी मार्क्स का, टोटल डेढ़ सौ मार्क्स का। और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे दोनों पेपरों के डेढ़ सौ मार्क्स के। ये आपका पूरे का पूरा स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे ले सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।